तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, ज़ाओ युवान वगैरह यहाँ पर एक सेंट प्रेशर फील करते हैं जो कि सेक्रेड रेस का बंदा था, पर इन्हें ब्लॉक मास्टर कांग युवान कर देते हैं। अब आगे ज़ाओ युवान भी पूछता है कि ये लोग प्लान क्या कर रहे हैं, खास करके वो डार्क डोमेन और उसके अंदर वो स्टोन ड्रैगन, शायद वो एंसेस्ट्रल ड्रैगन स्पिरिट्स का हो सकता है, ऐसा युवान इन्हें बोलता है। और कांग युवान भी इस बात से सहमत थे। और अब ये बताना शुरू करते हैं कि जो स्टोन ड्रैगन है वो बेसिकली एंसेस्ट्रल ड्रैगन के स्पिरिट्स का एक कंडेंस फॉर्म है, और अगर उसे जन्म लेने दिया जाए तो एंसेस्ट्रल ड्रैगन के स्पिरिट का एक दूसरा इसेंस जन्म ले सकता है। ऐसा तुमने सुना नहीं होगा। ज़ाओ युवान भी बात से सहमत था कि एंसेस्ट्रल ड्रैगन के स्पिरिट्स पूरे दुनिया में ऐसा बिखरे हुए हैं, बट कहीं पर अगर ज़्यादा इकट्ठा हुए तो वो फिर से एंसेस्ट्रल ड्रैगन का शेप ले सकता है, जो बहुत रेयर माना जाता है। और उसका किसी को और हल्का सा स्पिरिट मिल जाए इस सेंस का तो वो सेंट स्टेज में जा सकता है। और ये बताते हैं कि स्टोन ड्रैगन खुद में एक डिवाइन ट्रेजर है, क्योंकि उसके अंदर में बहुत सारे रेवेनेंट स्पिरिट्स होंगे और उससे हम बहुत सारे पिल्स बना सकते हैं। तो इसका जो इंपॉर्टेंस है ये गु युवान battle से भी ज़्यादा है। लेकिन ये फिर ये भी बोलते हैं अगर वो स्पिरिट्स सेक्रेड रेस को मिल गया तो उनके लिए एक बड़ा वेपन बन सकता है, क्योंकि सेक्रेड रेस वाले भी वो पिल्स तो बना ही सकते हैं या इसका कुछ अलग यूज़ कर सकते हैं। और अंदाजा यही था कि सेक्रेड गॉड यानी जिन्हें सेकंड गॉड भी कहा जाता है वो अब रिकवर कर रहे हैं, और अगर वो रिकवर कर गए तो ये बहुत बड़ा बैड न्यूज़ होने वाला था। तो सीधा सीधा यही था कि इन्हें उस डोमेन के लिए फाइट करना ही पड़ेगा। और कांग युवान भी अब बोलते हैं कि ये मैटर काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो हमें हमें ओमेगा श्राइन जाना पड़ेगा। ज़ाओ युवान वगैरह अचानक से गायब होते हैं और सीधा ऑल सिटी में प्रकट होते हैं, और ज़ाओ युवान तुरंत ही ये मैटर जा करके याओ याओ को बताता है। याओ याओ भी काफ़ी खुश होती है कि तुम्हारे पास एक अच्छा मौका है। युवान को समझ में नहीं आता, ये बोलती है तुमको नासेंट सोर्स के ऊपर जाना था ना, यहाँ पे तुम कर सकते हो, यानी जो लिमिट तोड़ना था। अब इधर कुछ दिन बीत जाते हैं और ऑल हेवन सिटी में एक अलग ही माहौल था। ज़ाओ युवान भी उस जगह में जाने को बहुत उत्साहित था, पर ऐसा स्नीक इन नहीं कर सकता ये, क्योंकि सेक्रेड रेस वाले हैं तो मरना पक्का था। तो फिलहाल ये लोग ओमेगा श्राइन का वेट कर रहे थे कि वो लोग एक प्लान बनाएंगे। होता भी वैसा है, प्राइम सॉवरेन जिनलुओ आते हैं सत्तर सेंट एक्सपर्ट के साथ। मतलब मैटर कितना इंपॉर्टेंट था इसको देखा जा सकता है। अब जब ये लोग आते हैं तो कांग युवान को याओ याओ एक वाइन ऑफ ग्लास देती है, पर इस समय कांग युवान थोड़े इमोशनल थे क्योंकि इन्होंने याओ याओ को बेटी की तरह पाला था, बट वो अब पहले से काफ़ी ज़्यादा डिटैच हो चुकी थी इनसे। कांग युवान दिखाते नहीं है, पर कभी ना कभी ये दिखता था। फिलहाल कांग युवान अब वो मैटर एक्सप्लेन करने लगते हैं कि वो स्पेशल कोऑर्डिनेट से सेक्रेड रेस वाले एंटर कर रहे थे, इसीलिए किसी को पता नहीं चलता है। और ये बताते हैं कि प्राइम सॉवरेन्स का मानना यह है कि हम सीधा उनसे हेड ऑन क्लैश लेंगे, और ये सही मौका है क्योंकि अभी तक उनके सेक्रेड गॉड जागे नहीं है। सबसे पहले प्राइम सॉवरेन जिन वो स्पेस में क्रैक करेंगे जहां पर हमको एंटर करना है, फिर एक रास्ता बनाएंगे, उसके बाद सभी लोग उधर बढ़ेंगे।
जाओ युवान समझ रहा था ये अभी तक का ग्रेटेस्ट battle होने वाला है इन सालों में जित, जितना भी इन लोगों ने फाइट किया है। और कांग युवान इस दौरान याओ याओ की तरफ देखते हैं, क्योंकि जिन लोगों का ये भी मानना था कि इसमें थोड़ी बहुत याओ याओ की मदद आ सकती है। याओ याओ भी हाँ में सर हिला देती है कि सिचुएशन के हिसाब से मैं हेल्प करूंगी, पर ये इतना बोलती है कि वहां पर अगर एंसेस्ट्रल ड्रैगन का स्पिरिट एसेंस हुआ तो आप लोगों को उसका कुछ हिस्सा जाओ युवान को देना पड़ेगा। कांग युवान मान जाते हैं, पर जाओ युवान कहता है कि याओ याओ ये तुम्हें कहने की जरूरत नहीं है, अगर वो हिस्सा है तो उसके लिए मैं खुद फाइट कर सकता हूँ, क्योंकि लेडीज के पीछे ये छिपके रहना नहीं चाहता था। याओ याओ भी इस दौरान बोलती है वैसे भी उन लोगों को मेरी जरूरत शायद पड़े ना। अब ये न्यूज़ भी पूरे हॉल हेवन सिटी में फैलने लगता है, तो लोग थोड़े चिंतित थे क्योंकि सैक्रेड रेस से battle एक लाइफ और डेथ battle ही होने वाला था। और वैसे भी इनको ये भी पता चल रहा था कि सैक्रेड गॉड अब धीरे धीरे वापस आ रहा है, तो उससे अच्छा अभी battle कर लो। फिलहाल ये लोग वेट कर रहे थे और अभी तक प्राइम सॉवरेन जिन लोग नहीं आए थे और ये लोग उस तरफ निकल जाते हैं। अब ये स्पेस में क्रैक करने की कोशिश कर रहे थे, पर सामने से भी एक फोर्स आता है, बट इधर से भी जो भी सेंट एक्सपर्ट्स थे वो इस होल को मैनेज करने लगते हैं। और सैक्रेड रेस की तरफ से आवाज आती है कि तुम पांच लोअर हेवेंस वाले, तुम्हारी इतनी मजाल। पर बदले में कांग युवान भी स्माइल करते हैं और ये लोग सीधा आगे बढ़ने लगते हैं। स्पेस पोर्टल से अंदर जाते हैं और सीक्रेट Domain में पहुंच चुके थे। और कांग युवान भी बोलते हैं कि ये जगह तुम्हारा कैसे हो गया, यहाँ पर तो एंसेस्ट्रल ड्रैगन के रिमेन्स है। अब इधर सैक्रेड रेस की तरफ से एक बंदा सामने आता है जिसका नाम था जी क्वांग, और ये कांग युवान को समझाने लगता है कि लगता है तुम लोग अब मरना ही चाहते हो। जी क्वांग फिर से कहता है कि मतलब लगता है हम लोग को ज़्यादा ही तुम लोगों को इज्जत दे दी है, तभी तुम लोग ज़्यादा उछलने लगे हो। दोनों तरफ से सेंट एक्सपर्ट्स भी लगभग सेम ही थे, यानी अगर इधर से अठारह बीस होंगे तो सामने की तरफ से भी। जी क्वांग फिर से कहता है कांग युवान मैं तुम्हें लास्ट बार पूछ रहा हूँ, पीछे हट जाओ। पर कांग युवान कुछ बोलते नहीं। अब दोनों तरफ से एक battle शुरू हो जाता है। इधर जाओ युवान वगैरह पोर्टल की तरफ देख रहे थे जहां पर वो क्रैक था, पर याओ याओ इसे बताती है battle एकदम नेक टू नेक चल रहा है और ये बताती है कि मेनली हम डिपेंड करेंगे प्राइम सॉवरेन जिन लुओ पे, वो इस battle में की फैक्टर हो सकते हैं। और अभी तक जिन लुओ आए नहीं थे, वो भी वेट कर रहे थे कि सैक्रेड रेस का कोई प्राइम सेंट अगर उधर से अटैक करता है तभी ये खुद को दिखाएंगे। वहीं कांग युवान का जो battle था वो जी गुआंग से चल रहा था। दोनों डबल सेंट लोटस स्टेज पे थे और दोनों पुराने दुश्मन हैं। और इस समय जी गुआंग यहाँ पर एक टेक्निक यूज करता है जिसे पर्पल लाइट मिरर कहते हैं। ये इसका सेंट आर्टिफैक्ट था। और कांग युवान हंसते हैं कि तुम्हारा ये पर्पल लाइट अभी तक बदला नहीं। और जाओ युवान इस समय देखकर हैरान था क्योंकि कांग युवान जो टेक्निक यूज कर रहे थे, जो वेपन, वो था स्काई इल्यूमिनेटिंग आई, जिसमें एक बार इसने प्रैक्टिस किया था। और ये बोलते हैं स्काई इल्यूमिनेटिंग ब्लेजिंग सील, और सामने वाले अटैक को काउंटर कर देते हैं। ब्लेजिंग सील में से एक ब्लैक फ्लेम निकलता है और पर्पल लाइटनिंग को लगातार डिस्ट्रॉय कर रहा था। अब जी गुआंग का जो माइंड था एक स्पेस की तरफ मानो जाता है। वहां पे एक अलग स्पेस में एक सेंट लोटस ऐसा बीच में हवा में था और वहां पर एक बंदा बैठा हुआ था और वहां से सैक्रेड माउंटेन पेंटिंग को ये लोग देख सकते थे, जो कि एक ट्रिपल लोटस का आर्टिफैक्ट था। पर इसे काउंटर करने के लिए फाइनली एक केओस गोल्डन बेल आता है। ये भी एक ट्रिपल लोटस का सेंट आर्टिफैक्ट था जिसे यूज कर रहे थे प्राइम सॉवरिन जिन लुओ। और सामने वाला जो बंदा था उसे, क्योंकि सैक्रेड रेस का है तो उसे प्राइम सेंट कहते हैं और उसका नाम था टाइमी। तो सैक्रेड रेस में टोटल सात प्राइम सेंट्स थे और प्राइम सेंट टाइमी उनमें से एक था। और टाइमी बोलता है कि जिन लुओ तुम अभी भी जिंदा हो, मुझे लगा था कि तुम प्राइम सेंट नहीं बन पाओगे, बट तुम बन गए, मानना पड़ेगा। जिन लुओ स्माइल करते हैं कि मैं तुमसे तो अच्छा ही हूँ, इतने सालों में तुम्हारा कोई प्रोग्रेस नहीं हुआ। और इनका भी सेम डिस्कशन होता है कि भाई यहाँ पर एंसेस्ट्रल ड्रैगन के रिमेनेंट्स हैं, तो तुम सैक्रेड रेस वाले क्या कर रहे हो। और दोनों डिस्कस यही कर रहे थे कि battle अगर होगा तो किसी को फायदा नहीं होने वाला। पर टाइम इस दौरान कहता है कि इस सैक्रेड रेस को तुम लोगों ने हराया कब, हाँ लेकिन अगर तुम लोग मरना चाहते हो तो ये हम पूरा कर सकते हैं। और इस दौरान टाइम में पूरे स्पेस को दो भागों में बांट देता है डिवाइन लाइट से, कि इसके अगर आगे आए तो तुम लोगों का मरना पक्का है। तो सीधा सीधा ये था कि दोनों अपना अपना एरिया बांट चुके थे। स्टोन ड्रैगन कौन कब्जा कर पाएगा आखिरी में वो डिपेंड करेगा उसकी एबिलिटी पे। जावीवान को भी समझ में आता है ये बेस्ट रिजल्ट है। और याओ याओ भी बताती है कि देखो सैक्रेड रेस वाले कब से ट्राई कर रहे हैं स्टोन ड्रैगन को कब्जा करने का, पर अभी तक उसे वो तोड़ नहीं पाए। अब जिन लोगों को भी नजर सैक्रेड ड्रैगन पे पड़ती है, स्टोन ड्रैगन पे, और उन्हें भी समझ में आता है कि सच में इसे हासिल करना थोड़ा ट्रबलसम तो है। और इनका भी डिस्कशन होता है कि ये जो उस पर एक बैरियर सा बना हुआ है, हम इसे जल्दी तोड़ेंगे तभी हम हासिल कर सकते हैं। इस दौरान समय निकल जाता है और पंद्रह दिन निकल चुके थे, पर ये जो बैरियर था स्टोन ड्रैगन के ऊपर दोनों साइड में से कोई तोड़ नहीं पाता है। ब्रूट फोर्स से इसे डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते थे, नहीं तो स्टोन ड्रैगन के अंदर जो कुछ भी एनर्जीज होंगी उनमें भी कुछ अफेक्शन आ सकता है। लेकिन समय के साथ इन्हें प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करना है वो समझ में आ जाता है और दोनों साइड सेम ही आइडिया लगाते हैं। अब यहाँ पर ऑल हेवन सिटी में एक हॉल को दिखाया जाता है जो कि पहले से भरा हुआ था। यहाँ पर इसकी सीनियर सिस्टर चीजिंग भी जाओ युवान को मिलती है। जाओ युवान भी इनसे पूछता है मतलब ऐसे अचानक से हमें क्यों बुलाया गया। चीजिंग बोल रही थी कि शायद ये वो सीक्रेट डोमेन से ही रिलेटेड है। अब यहाँ पर प्राइम सॉवरिन जिन लुओ भी आ चुके थे और हाथों से इशारा करते कि मैंने तुम लोगों को इसलिए बुलाया क्योंकि एक इन्फॉर्मेशन है कि हम उस बैरियर को अब तोड़ने लगे, बट एक और चीज़ है, हमने वहां पर एक ड्रैगन मूविंग फॉर्मेशन बनाया ताकि हम उस स्टोन ड्रैगन को अपनी तरफ खींच पाए, लेकिन वो भी काम नहीं कर रहा है। इन्वेस्टिगेशन के बाद हमें पता चला कि स्टोन ड्रैगन क्योंकि ड्रैगन के सेंस से बना है तो वहां पर एक डिवाइन बैरियर है और रेजिस्टेंस पॉइंट को हम ड्रैगन स्पिरिट एंकर पॉइंट्स कर रहे हैं और ऐसे टोटल नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे है। और ये कुछ ड्रैगन नेल्स को दिखाते हैं, ड्रैगन मूविंग नेल, कि उस एंकर पॉइंट्स पे अगर हम इसे डाल दें तो ये जो रेजिस्टेंस फोर्स है ये वीक हो जाएगा, फिर हम लोग इसे खींच सकते हैं। और अंदर में हम सेंट्स वगैरह नहीं जा सकते क्योंकि वहां पर एक रेस्ट्रिक्शन टाइप है, एक पावर है ऐसा जाओ युवान काफ़ी खुश होता है, मतलब ये इनके लिए ही मौका हो गया। तो सैक्रेड रेस के भी सेंट एक्सपर्ट्स नहीं जा सकते, पर ये ये भी बताते हैं कि टोटल नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे एंकर पॉइंट्स हैं, तो हर एक पॉइंट्स पर जो battle होगा, क्योंकि उधर से सैक्रेड रेस वाले भी आएंगे, तो ब्लडी battle ही होगा। सीधा सीधा ये था, जो ज़्यादा ड्रैग, ड्रैगन स्पिरिट एंकर पॉइंट्स को जीतेगा उसको ज़्यादा एडवांटेज मिलेगा इस स्टोन ड्रैगन को खींचने में। सीधा सीधा अभी शायद दो सौ से कम चैप्टर्स ही बचे हैं, तो मान के चलो पंद्रह से बीस दिन में ये ख़त्म होने वाला है। आगे बढ़ते हैं। अब जिनलू का प्लान था, साथ में इनके कांग युवान खड़े थे कि स्टोन ड्रैगन के लिए हम नवासी battle जोन्स बना रहे हैं, तो हर एक जोन की तरफ जो बंदा जाएगा वहां पर एक उसका लीडर होगा जिसे हम जोन लीडर कहेंगे, और जितने लोग एंकर पॉइंट्स को जीतेंगे उन्हें एक एक एंसेस्ट्रल ड्रैगन पिल मिलेगा। चीजिंग भी इस चीज़ के लिए काफ़ी एक्साइटेड थे। अब इसके बाद जिन लुओ battle जोन जो कैप्टन्स होने वाले या लीडर्स उनको बताने लगते हैं कि कौन कौन है। कि पहला नाम तो ये जू बेयान का लेते हैं जो कि कियानकुन हेवन से है, वो फर्स्ट battle जोन का लीडर होगा। जब युवान इस बंदे की तरफ देखता है, जानता था ये बंदा थोड़ा हिपोक्राइट है, क्योंकि जू बेयान ये लॉ डोमेन में भी थर्ड लॉ डोमेन स्टेज पे था, तो स्ट्रॉन्गेस्ट तो था ये। चीजिंग भी मानती है कि जू बेयान स्ट्रॉन्ग तो है। अब चीजिंग सेकंड battle जोन की लीडर थी। जिंग जायो करके कोई बंदा था वानशो हेवन का, वो थर्ड battle जोन का लीडर बनता है। जायो जियांगशुन हुन युवान हेवन, ये फोर्थ battle जोन। जाओ जियांगशुन का नाम तो जाओ युवान ने सुना था, ये वही बंदा है वानजू रीजन का जो इसे परेशान भी किया था। जाओ मोशन को इसी ने तो आदेश दिया था जाओ युवान को खत्म करने का नाइन बैटल्स वाले सीन में। जायो जियांगशुन ये भी जाओ युवान की तरफ देखता है, पर अंदर से इसको भी निराशा थी और जाओ युवान को समझ में आ रहा था इसे जल्दी से इंप्रूव करना पड़ेगा। हालांकि जाओ युवान आराम से थर्ड डोमेन डोमेन स्टेज से बच के भाग सकता था, बट फिलहाल ये चीज़ें ये किसी को नहीं बताता है, नहीं तो लोग इस पे हंसते हैं। जाओ युवान ऐसे ही खड़ा था, तब एक आवाज़ आती कि जाओ युवान हुन युवान हेवन का सतहत्तरवें battle जोन का ये लीडर बनेगा। जाओ युवान खुद अवाक था और जिन लोगों की तरफ देखता है जो कि स्माइल कर रहे थे, और सभी लोग अवाक थे, बाकी जो भी लॉ डोमेन स्टेज पे थे कि ये बंदा इससे क्यों लीडर बनाया जा रहा है। ठीक है नासेंट सोर्स है, अभी वीक है, स्पिरिट भी मान लेता हूँ कि इनिशियल ऑल रोमर स्टेज पे फिर भी वीक है। क्या प्राइम सॉवरिन जिन लुओ मजाक कर रहे हैं? लोगों को यह समझ में आता है कि जाओ युवान के पास एडवांटेज इसके स्पिरिट का है, ऑल रोमर स्पिरिट जो कि लॉ डोमेन के बराबर माना जाता है। और सबसे ज़्यादा गुस्सा जू बेयान को आ रहा था कि इसको हमारे बराबर पे खड़ा किया जा रहा है, और ये फाइनली बोल पड़ता है कि प्राइम सॉवरिन जिन लुओ, क्या आपने ध्यान नहीं दिया, battle हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और कई सारे लोग अब चिल्लाने लगते हैं कि किसी और को अपॉइंट करिए। अब बेयान अलग दिमाग लगाता है कि प्राइम सॉवरिन जिन लुओ ये बंदा पिल्स बनाने में बहुत अच्छा है, अगर ये मारा गया तो हमारे लिए बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। ऐसा दिखा रहा था कि जाओ युवान के लिए बहुत चिंतित है। इधर चीजिंग को भी गुस्सा आ रहा था कि तुम लोगों को ये लगता है कि जाओ युवान क्वालिफाइड नहीं है। चीजिंग समझ रही थी कि जू बेयान क्या करने की कोशिश कर रहा है। इधर जाओ युवान मजे लेता है अब जू बेयान के कि कहीं तुम्हें ये डर नहीं लग रहा क्या कि मैं तुम्हारा लाइमलाइट चुरा लूंगा। जू बेयान हंसता है कि तुम ऐसा सोच भी सकते हो, खुद का ही मजाक बनवाओगे। और जाओ युवान इसके और मजे लेता है कि अगर बातें करने में कोई उस्ताद हो तो तुम बातों से शायद स्टोन ड्रैगन खींच लेते। लोग यहाँ पर हंसने लगते हैं और जू बेयान को काफ़ी गुस्सा आता है। इधर जिन लो इशारा करते हैं कि शांत हो जाओ और ये फाइनली बताते हैं कि मैंने सब चीज सोच करके ही जाओ युवान को एक बैटल जोन का लीडर बनाया, क्योंकि ये बंदा जहां भी जाता है डिसएडवांटेज को भी एडवांटेज में बदल देता है। और ये खुद जाओ युवान से पूछते हैं क्या तुम क्वालिफाइड हो, तुम्हें लगता है? जाओ युवान बोलता है मैं अपना बेस्ट दूंगा। जिन लो भी बदले में एक स्माइल देते हैं। तो पूरे बैटल जोन लीडर्स अब डिसाइडेड हो चुके थे और देखा जाए तो इसमें सबसे कमजोर जाओ युवान ही था। और ये अब बोलते हैं कि बैटल जोन लीडर्स डिसाइड हो चुके हैं, अपने अपने मेंबर्स तुम लोग खुद चुन सकते हो। लोगों को पता था कि जू बेयान ज़्यादा पॉपुलर है तो इसकी तरफ ज़्यादा पावरफुल लोग आएंगे। पर इधर सू यूवे वगैरह स्माइल करती है कि हम आपको ज्वाइन करने वाले हैं। इसके साथ में वू याओ भी खड़ी थी और जाओ मुशन भी था। पर यह पता चलता है कि जाओ मुशन जाओ जियांगशुन से फिलहाल मिलने गया। जाओ मुशन वापस आता है, थोड़ा सा एम्बेरसमेंट फील कर रहा था, पर यह बोलता है कि मैं तुम लोगों को ही ज्वाइन करूंगा। पर अब डिस्कशन ये था कि यार हमारे पास कोई लॉ डोमेन एक्सपर्ट है ही नहीं। पर यहाँ पर आती है एक लड़की जिसे युवान पहचानता, और ये थी ए आई टुआनजी। I guess ये फिनिक्स क्लैन की है, वानशो हेवन की। और फिलहाल ये लॉ डोमेन स्टेज पे पहुंच चुकी थी, दो साल वैसे भी हो गया था। और टुआनजी कहती है क्या मेरा यहाँ पे स्वागत है? जाओ युवान भी कहता है ऑफ कोर्स। और जाओ युवान के साथ बैटल में टुनटुन भी आ रहा था, क्योंकि टुनटुन का पावर अलग लेवल पे है। फिलहाल इनको जो इन्फॉर्मेशन मिला था सेक्रेड रेस के बारे में, ये वो पढ़ने लगते हैं। और जाओ युवान एक नाम खास करके पढ़ रहा था, टाइक सुवान। ये सबसे खतरनाक बंदा है सेक्रेड रेस का लॉ डोमेन स्टेज पे। इसे वहां का हेवेंस प्राइड कहा जाता है, जैसे पहले जियाटू हुआ करता था। उसका सेंट पावर मतलब लॉ डोमेन पे है, बट सेंट लोगों को भी कभी कभी वो टक्कर दे देता है। बाकी भी यहाँ पर बहुत सारे लोग थे। अब जाओ युवान इस दौरान टुनटुन से पूछता है कि तुम्हारा पावर क्या है। टुनटुन इशारों में बताता है कि लॉ डोमेन में जो सेकंड स्टेज पे होगा मैं उसको आराम से टक्कर दे सकता हूँ। हालांकि इसका power first law domain stage पे था, पर ये अल्फा होली बीस्ट है तो ऊपर वालों को भी टक्कर दे सकता था। जाओ युवान मजे लेता है फिर भी, मुझे लगा था तुम थर्ड लॉ डोमेन स्टेज से फाइट कर सकते हो, पर मैंने शायद तुम्हारे बारे में ज़्यादा सोच लिया था। टुनटुन को भी गुस्सा आ रहा था, पर यह फिलहाल इसे इग्नोर मारता है। पर इधर याओ याओ भी आती है कि टुनटुन थर्ड लॉ डोमेन स्टेज से भी फाइट कर सकता है, बट इससे भी थोड़े अगर रिसोर्सेस मिल गए अंदर में तब तो बात अलग होगी। अब याओ याओ इस समय चेयर पे बैठी थी और थोड़ी अंगड़ाइयाँ मार रही थी, तो जाओ युवान एकदम पागल होने लगता है क्योंकि इस समय ये काफ़ी सुंदर दिख रही थी। इस दौरान याओ याओ इसे समझाती कि टुनटुन के साथ फिलहाल अब तुम कंबाइंड मत होना, क्योंकि जाओ युवान इसी के बारे में सोच भी रहा था कि इसका सबसे बड़ा ट्रम्प कार्ड हो सकता है। अब ये बताती है कि पहले तुम लोग कंबाइंड हो गए टुनटुन के कहने पर, पर होना नहीं चाहिए। डिवाइन मैटर तुम्हारी बॉडी में है इसलिए तुम कर पाए थे, बट इसके इफेक्ट्स भी हो सकते हैं, क्योंकि इसके बाद तुम फ्यूचर में कुत्ते जैसे बन सकते हो। जाओ युवान को भी गुस्सा आता है कि टुनटुन।
टुनटुन इधर मजे लेता है अपने पूंछ हिला के। इधर सू युवे आती है और बताती है कि इनके टीम सब डिसाइड हो चुके हैं, तीन दिनों के बाद इन्हें battle के लिए निकलना था। अब इसके टीम में टोटल नौ लॉ डोमेन एक्सपर्ट्स थे। इस दौरान ये लोग डिस्कस कर रहे थे, तभी यहाँ पर बेल बजता है, मतलब अर्जेंसी में इन्हें बुलाया जा रहा था कि तुम लोगों को आज ही निकलना है। अब याओ याओ भी मानो एक वाइफ की तरह इसकी तरफ देखती और कहती है कि सावधान रहना। अब जाओ युवान जाते जाते याओ याओ को किस करता है और तुरंत ही भाग जाता है। टुनटुन भी पंजे से इशारा करता है याओ याओ को और ये भी निकल जाता है। फिलहाल ये लोग यहाँ से निकल चुके थे और ड्रैगन मूविंग जो फॉर्मेशन था वहां पे पहुंच चुके थे। यहाँ की जो बाउंड्री थी इतनी कॉम्प्लेक्स थी कि हालांकि जाओ युवान ऑल रोमर स्टेज पे था, फिर भी पूरी तरह से इसे पढ़ नहीं पा रहा था। जिल्लू भी यहाँ पर आए हुए थे और सभी को गाइड कर रहे थे कि कैसे जाना है तुम्हें अपने अपने battle जोन में। और फिर से एक बार समझाते हैं कि ये ट्रेनिंग एक्सपीरियंस नहीं है, ये battle है लाइफ और डेथ का। एक अच्छा खासा मोटिवेशन भाषण देते हैं और फिर इसके बाद सभी लोग अपने अपने battle जोन की तरफ निकल जाते हैं। अब इनको अपने अपने कंपास वगैरह मिले हुए थे कि सतहत्तरवां battle जोन किधर है, तो उस तरफ ये जाने लगते हैं। और इनको जो टीम मिलती है यहाँ पर, जैसे ही आगे बढ़ते हैं उसे वू याओ पहचान जाती है, मतलब इनके बाम्बू स्लिप में इस बंदे का नाम था, इसका नाम था गोल्डन आर्मर्ड युवान क्वान, और ये थर्ड लॉ डोमेन स्टेज का बंदा है और सेक्रेड रेस के जो top ten law domain experts आते हैं ये उनमें से एक था। और जाओ मुशन तुरंत ही कहता है कि जाओ युवान यार तुम्हारा बैड लक। टुवानजी भी बोलती है कि इस बंदे के पीछे में चार और बंदे हैं, वो सेकंड लॉ डोमेन स्टेज पे है। इधर ये लोग डिस्कस कर रहे थे, वहीं युवान क्वान बोलता है मार दो इन सभी को। अब सु युवे भी पूछती है करना क्या है, जाओ युवान हंस के बोलते हैं करना क्या है, भागो। युवान क्वान भी अवाक था कि यार ये क्या, ये भागने लगे। पहले तो ये लोग हंसने लगते हैं, यानी युवान क्वान की टीम, कि कॉवर्ड्स आ गए लगता है यहाँ पे। पर युवान क्वान कहता है ये होशियार डरपोक है। युवान क्वान फिर कहता है इन्हें पकड़ते हैं फिर निपटा देते हैं, और वो लोग इनका पीछा करते हैं। वो याओ इस दौरान जब युवान को बताती है कि वो काफी करीब आ चुके हैं। टुवानजी भी सेम बात कहती है करना क्या है। अब जाओ युवान बोलता है कि सभी लोग मेरे से 500 फीट के एरिया में रहो बस। अब जाओ युवान युवान ब्रश को बाहर निकालता है और ये जेनेसिस टेक्निक शायद यूज करता है। सभी के पास में ग्रेड एट का genesis rune chasing light wings आ जाता है, यानी सभी के बैक में पंख आ जाते हैं। क्योंकि इन दिनों में याओ याओ ने इसे बहुत सारे जेनेसिस रून सिखाए थे और इसका स्पिरिट भी अब काफ़ी स्ट्रॉन्गर था, तो सभी का स्पीड यहाँ पर काफ़ी तेजी से बढ़ जाता है। युवान क्वान भी यहाँ पर सरप्राइज था कि इस बंदे की स्पिरिट ऑल रोमर स्टेज पे है, क्योंकि ग्रेड एट का जेनेसिस रून ऑल रोमर वाले ही बना सकते हैं। और बड़ी बात यह थी कि युवान क्वान के टीम में कोई भी ऑल रोमर स्टेज पे नहीं था। पर युवान क्वान को आता है गुस्सा और ये यूज करता है स्पिरिट डिस्ट्रक्शन सॉन्ग। जब युवान भी हैरान था कि यार ये बंदा स्पिरिचुअल अटैक कर रहा है। जब युवान भी इधर चिल्लाता है टुन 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 अपना मुंह खोलता है और एक बीस्ट का रोर देता है, तो सामने वाले का जो साउंड वेव अटैक था उसे टुन टुन ब्लॉक कर देता है। युवान क्वान पहचान जाता है अच्छा तो ग्रेड एट का, वो भी अल्फा होली बीस्ट, और इसे पता था कि इनकी टीम में यही सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट है। फिलहाल ये चेजिंग का काम चलते रहता है और आधा दिन निकल जाता है।
टुआनजी भी पूछती है कि कब तक हम भागने वाले हैं, और सु युवे भी कहती है कि ये लोग ऐसा तो नहीं कि आपके स्पिरिचुअल पावर को खत्म कर देना चाहते। जाओ युवान भी बोलते हैं सही सोच रही हो, पर देखते कि मेरा स्पिरिट पहले खत्म होता है या इनका पेशेंस। और होता भी वही है, युवान क्वान के जो टीम के लोग थे वो डिस्कस करने लगते कितना समय क्यों वेस्ट कर रहे हैं, हमारे पास अभी तक कोई एरिया आया नहीं, यानी कोई भी नोड वगैरह। पर युवान क्वान को ये लगता था कि इन्हें जाओ युवान को मार देना चाहिए इनकी टीम को। और फाइनली ये कुछ सोचता है और इसके टीम में एक बंदा था ची लियू करके, उससे कहता है कि मैं इनको तुम्हारे ऊपर छोड़ता हूँ, इनसे निपट लो। पर यह भी कहता है कि तुम अकेले नहीं जा सकते, दो बंदों को और ये साथ में भेजता है। चीलियू को थोड़ा गुस्सा आता है कि इन्हें मुझ पर भरोसा नहीं है। चीलियू चाहता नहीं था, पर युवान क्वान जब इसे लुक देता है तो ये मान जाता है। और उसके बाद युवान क्वान कुछ अपने लोगों के साथ पीछे लौट जाता है। जाओ युवान ये सब देख रहा था कि तीन लोग आ रहे हैं और ये सेकेंड लॉ डोमेन स्टेज पे है। और जाओ युवान अब सबको बोलता है इसके टीम में जो अठारह बीस या जो भी लोग होंगे कि सब लोग तैयार हो जाओ फाइट करने के लिए। चीलियो देखता है कि जाओ युवान वगैरह रुक चुके हैं और ये बोलता है ये लोग हमारे लिए ट्रैप बना रहे हैं। फिर ये लोग हंसते हैं। अब चीलियो बोलता है कि तुम चू हो, फाइनली तुम लोग रुक गए। टुआनजी को भी इधर गुस्सा आ रहा था, ये बंदा ज़्यादा एरोगेंट एक्ट कर रहा है। और सबसे अच्छा जाओ युवान को जाओ मूशन समझता था कि इसके पास पक्का ट्रंप कार्ड्स तो है, तभी ये battle में भी रुका है। और जाओ मूशन को लगता था कि जाओ युवान का जो नासेंट सोर्स है वो अलग लेवल पे होगा। जाओ युवान के सर के ऊपर टुनटुन बैठा हुआ था और ये बोलता है इनमें से एक को तो मैं पकड़ रहा हूँ, दो बचते हैं। अब इस दौरान वू याओ इशारा करती कि मैं जाओ मुशन और सु युवे हम तीनों मिल करके इनके एक बंदे को पकड़ सकते हैं, यानी जो फर्स्ट लॉ डोमेन स्टेज पे है। टुआनजी वगैरह को डाउट होता है कि ये लोग ऐसा कर पाएंगे, बट जाओ युवान को भरोसा था। अब जाओ युवान के टीम में ए आई टुआनजी के अलावा दो और लॉ डोमेन एक्सपर्ट्स थे और ये इन तीनों से कहता है क्या तुम ये जो सेकंड लेवल का लॉ डोमेन एक्सपर्ट का बंदा है इसे थोड़ी देर रोक सकते हो, बस थोड़ा समय चाहिए। इधर चीलियो हंस रहा था कि तुम लोगों का हो गया, कैसे खेलना चाहोगे। और ये जाओ युवान की तरफ एक इंटरेस्ट की तरफ से देख रहा था। टुनटुन यहाँ पर सैक्रेड बीस्ट वाले अपने फॉर्म में आ जाता है। टुआनजी वगैरह भी एक सेकंड लॉ डोमेन स्टेज के बंदे को पकड़ लेते हैं, पर चीलियो की तरफ कोई नहीं आता है। टोटल ये लोग शायद चार लोग थे। चीलियो सोच रहा था इससे कोई फाइट नहीं करेगा, तभी जाओ युवान इसके सामने आता है कि मैं तुम्हारा अपोनेंट हूँ। चीलियो कहता है तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो, मैं मेरे टीम में सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट और तुम मेरे सामने परफेक्ट नेशन सोर्स स्टेज का बंदा। अब जाओ युवान भी कहता है कि दो सालों तक मैं battle का क्या करने नहीं आया, तुम सेक्रेड रेस वाले मुझे भूल गए, तुम्हारे सेक्रेड रेस के एक प्राइम सेंट ने मुझे किल लिस्ट में रखा था और तुम लोग मुझे भूल चुके हो। चीलियू भी अब जाओ युवान की तरफ देखता है। अब चीलियू इस दौरान अपने जेनेसिस की को रिलीज करता है। इसका फाउंडेशन 500 बिलियन के आसपास था। जाओ युवान भी अब अपने जेनेसिस की को रिलीज करता है। इसका प्लेटिनम जेनेसिस की बाहर निकलता है और इसका भी फाउंडेशन 300 बिलियन के आसपास था। और ये भी एकदम शॉक्ड हो जाता है क्योंकि नासेंट सोर्स का बंदा और 300 बिलियन जेनेसिस की। और चीलियो कहता है लगता है मैं पांचों हेवन का जो सुपर प्राइड है उससे battle करने जा रहा हूँ। और ये इतना भी अंदाजा लगा ही लेता है कि जाओ युवान का जो नासेंट सोर्स होगा मिनिमम 9.5 इंचेस तो होगा। और इवन इनके सेक्रेड रेस में भी ऐसे रेयर बंदे ही होते हैं। लेकिन फिर भी चीक्यू का जो चीलियो का फाउंडेशन था वो 500 बिलियन था। पर जाओ युवान इस दौरान अपने स्पिरिट को, स्पिरिचुअल पावर को अपने जेनेसिस की फाउंडेशन के साथ मर्ज करने लगता है। चीलियो भी हंसता है कि तुम सच में सरप्राइजिंग बंदे हो, लेकिन अभी भी कमजोर हो। और एक पाम अटैक ये जाओ युवान की तरफ बढ़ा देता है। अब जाओ युवान भी अपने प्लेटिनम की को यूज करता है और एक ड्रैगन क्लॉ अटैक इस आते हुए पाम अटैक की तरफ बढ़ा देता है। लेकिन इस battle में वो जो पाम अटैक था वो जीत जाता है और चीलियू हंस रहा था। जाओ युवान इधर पीछे हटता है। जाओ युवान यहाँ पर जो कोशिश कर रहा था कि जेनेसिस की और स्पिरिचुअल पावर को फ्यूज कर ले एकदम परफेक्ट स्टेट में, नॉर्मली ये सेंट एक्सपर्ट ही कर पाते, पर जाओ युवान ट्राई कर रहा था। वहीं दूसरी तरफ चीलियू अपने लॉ डोमेन को, जिसे कि प्योर गोल्ड लॉ डोमेन कहते हैं, उसे एक्सपैंड करता है और जाओ युवान उस रेंज में था इसके डोमेन के, और कई सारे गोल्डन पिलर्स यहाँ पर निकलते हैं और जाओ युवान की तरफ एकदम पॉइंट होने लगते हैं। और ये बोलते हैं कि मेरे पास समय नहीं है कि मैं तुम्हारे साथ खेलूं, इसलिए मुझे तुम्हें तुरंत ही मारना पड़ेगा। और जितने भी पिलर्स थे अब जाओ युवान की तरफ तेजी से बढ़ने लगते हैं। इधर हर एक तरफ बैटल्स तो स्टार्ट हो चुके थे। सॉवरेन जिनलो के पास एक मैप था जिसमें हर एक नोड बोले हम या एंकर पॉइंट्स इन्हें ये देख सकते थे, और कुछ डॉट्स ग्रीन में चमक रहे थे तो कुछ रेड में। ग्रीन डॉट ये दिखाते थे कि इनके तरफ के जो बंदे हैं वो battle जीत चुके हैं, और रेड डॉट ये दिखाते थे जो जगह है यानी जो एंकर पॉइंट्स सैक्रेड रेस ने जीता है। और कांगीवान देख रहे थे, इनके बगल में ये भी खड़े थे कि जो जाओ युवान वाला मैप है, एरिया है, वो धीरे धीरे रेड डॉट में बदल रहा है। और यहाँ पर लू लियू भी आई हुई थी, जू बेयान के टीचर, जो कि कांगीवान के मजे लेती है कि लगता है तुम्हारा फेवरेट डिसाइपल इस बार मिरेकल्स नहीं कर पाएगा। पर कांगीवान इन्हें इग्नोर मार देते हैं। लूलियो यहाँ पर भी नहीं मानती, ये जिनलुओ से भी कहती है कि प्राइम सॉवरिन इस बार आप भी निराश हो गए। पर कांगीवान को गुस्सा आता है कि लूलियो तुम सीखो कि नहीं, देखो चमत्कार कैसे होते हैं। और लूलियो भी मन में बोलती है मैं भी देखना चाहूंगी। इधर जाओ युवान जहां पर था वहां पर बहुत सारे पिलर्स ऐसा एकदम बारिश करने लगते हैं और खतरनाक लेवल का एक्सप्लोजन होता है। इससे भी लगता है कि जाओ युवान मारा जा चुका होगा, पर धीरे धीरे जब धूल शांत होता है तो इसकी आंखें खुली की खुली रह जाती है, क्योंकि जाओ युवान एक ब्लैक ब्रश लेके खड़ा था, मानो एक डोम में इसको खड़ा कर दिया गया हो, क्योंकि जाओ युवान इस समय अपने जेनेसिस ब्रश का एट्थ रून यूज कर रहा था, जेनेसिस स्पिरिट। इसके युवान ब्रश ने यहाँ पर एक बैरियर बना दिया था जिसमें पिलर्स भी कुछ नहीं कर पाए थे। जो युवान ब्रश का आठवां रून था उसे जेनेसिस सोल कहा जाता है, और इसका यही काम था कि ये युवान के जेनेसिस की और जेनेसिस स्पिरिट को फ्यूज कर सकता था। हालांकि अभी युवान खुद से नहीं कर पा रहा था, पर युवान ब्रश इसमें इसका मदद करता था, जिसकी वजह से युवान का जो पावर था इस समय 450 बिलियन के आसपास था। और अब इसका युवान ब्रश जो था वो एक सेंट लेवल का आर्टिफैक्ट तो बन ही चुका था वेपन।
और जाओ युवान फील करता है युवान ब्रश का भी अपना एक ईगो है कि ये इवॉल्व होना चाहता है अपने आखिरी लेवल पे। और युवान युवान ब्रश से बोलता है इसको मार करके हम तुम्हारा सेलिब्रेशन करेंगे क्योंकि अब तुम सेंट एक्सपर्ट के सेंट वेपन हो। इधर चीलियू भी हंसता है कि फाइट तो करो, तुम्हें पता चल जाएगा। चीलियू भी जानता था इससे अपने आप ट्रंप कार्ड्स यूज करने पड़ेंगे और ये तुरंत ही golden devil infusion body art use करता है। और चीलियू का फाउंडेशन 580 बिलियन के आसपास पहुंच चुका था। अब जाओ युवान देखता है और कहता है ठीक है, अर्थ सेंट रून। और जाओ युवान का पावर और बढ़ने लगता है। जाओ युवान भी इधर समय वेस्ट नहीं करना चाहता था और जाओ युवान अब सीधा हेड ऑन अटैक के लिए बढ़ता है। Heavenly yuan brush million whale. अब ये जो मिलियन वेल्स के पावर थे, जैसे जैसे युवान बढ़ रहा था और युवान ब्रश का पावर बढ़ रहा था, ये और ज्यादा डिस्ट्रक्टिव हो चुके थे। और जाओ युवान जेनेसिस ब्रेकर जो भी अटैक्स थे एक के साथ एक रिलीज करने लगता है। और चीलियू हंसता है कि तुम्हारा ये जो पावर बढ़ा हुआ है ये कुछ समय के लिए ही है, बस मुझे तुम्हें थकाना है, फिर ये पावर गायब हो जाएगा। इधर युवान रुकता नहीं है। Heavenly yuan brush myriad transformation double heavenly dragon golden bell. अब चीलियू का भी एक्सप्रेशन बदलने लगता है। चीलियू ज्यादा पीछे हट भी नहीं पा रहा था क्योंकि लगातार अटैक्स की युवान बारिश करते जाता है और जाओ युवान के लगातार अटैक्स के कारण ये जाकर के जमीन में गिरता है। युवान भी प्रभावित था क्योंकि युवान ब्रश का पावर अभी अलग लेवल पे था। इधर चीलियू को दिखाया जाता है जो कि खून की उल्टी करता है और ये गुस्से में कहता है मैं तुम्हें मार के रहूंगा। और चीलियू इस दौरान अपने सैक्रेड प्यूपिल को एक्टिवेट कर रहा था, पर तभी जाओ युवान पूछता है इस जगह के बारे में तुम क्या सोचते हो। चीलियू जगह को देखता है और अवाक हो जाता है क्योंकि इस जगह पर जेनेसिस रून्स थे। अब चीलियू देखता है और सभी ग्रेड एट के जेनेसिस रून्स थे। युवान ने ऐसा रास्ते में जाते जाते हर एक जगह जेनेसिस रून्स अपने हिसाब से बना लिए थे। तो जाओ युवान का ये सब पूरा प्लान था। चीलियू फिर भी डरता नहीं जाता। इधर युवान बोलता है द ग्रेट सील रून और जेनेसिस रून अब एक्सपैंड होना शुरू हो जाते हैं। चीलियू यहाँ से उठ भी नहीं पा रहा था। अब जाओ युवान के जो रून्स एक्टिवेट होते हैं तो यहाँ पर एक लावा जैसा बनने लगता है, मानो लावा का समुद्र हो। चीलियू इन्हें कैसे भी करके सर्वाइव तो करता है, पर इसकी आधी बॉडी मानो जल चुकी हो। इसका जो लॉ डोमेन था वो भी अब क्रम्बल करने लगता है। जाओ युवान भी समझता है कि इनको मारना लॉ डोमेन एक्सपर्ट्स को इतना आसान भी नहीं होता, जबकि युवान ने इसे गोल्डन बेल से एक अटैक किया था, साथ में अभी जेनेसिस रून्स में इतना खतरनाक एक्सप्लोजन, पर यह अभी भी इंजर्ड था सीरियसली, पर मरा नहीं। अब चीलियो भी गुस्से में कहता है अगर तुम्हें अपनी एबिलिटीज पर इतना ही भरोसा है तो मेरे सेक्रेड प्यूपिल को खोलने दो, फिर मैं तुम्हें दिखाता हूँ। जब युवान कहता है कि सही में तुम पीछे हट जाओगे, मतलब चीलियो हार मानने को तैयार था। चीलियो खुश होता है कि जाओ युवान अपनी बात मान लिया है इसकी, पर तभी ये फील करता है कि इसकी बॉडी पर ग्रेड एट के जेनेसिस रून्स इसे घेरने लगे हो। चीलियो गुस्से में चिल्लाता है, गाली देता है, कुत्ते तुम मुझसे झूठ बोल रहा था। जाओ युवान भी हंसता है कि अरे मैं कैसे भूल सकता हूँ, तुम सैक्रेड रेस वालों का सैक्रेड प्यूपिल बहुत स्ट्रेंज होता है। और जाओ युवान हंसता है कि तुम बहुत फनी गाय हो।
इधर युवान क्योंकि इसे ट्रैप कर चुका था तो युवान ब्रश से सीधा इसके हेड पर अटैक करता है और ची लियो के स्पिरिट को ही डिस्ट्रॉय कर देता है। ची लियो ये अपने बहुत सारे टेक्निक्स यूज ही नहीं कर पाया था, पर अब रिग्रेट करके क्या फायदा। पर मरने से पहले ये जाओ युवान को कहता है कि कैप्टन युवान क्वान तुम्हें जल्दी मेरे पास भेजेंगे। तो सैक्रेड रेस का सेकेंड लॉर्ड डोमेन स्टेज का बंदा मारा जा चुका था, जो कि जाओ युवान के अचीवमेंट्स में एक और तमगा कहीं ना कहीं लगाता ही है। तो स्टोरी यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं फिर कल एक नए वीडियो के साथ।